So hey guys, welcome back to another video. दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि CSC की तरफ से जो है एक न्यू अपडेट निकल के आ चुकी है, जो कि हमारे CSC डिजिटल सेवा पोर्टल में जो है बिजली बिल को लेकर के एक अपडेट आई हुई है, जो कि आज हम 6 सितंबर 2022 से जो है अब हम अपने CSC पोर्टल के माध्यम से बिजली बिल को जमा कर सकते हैं, मतलब बिजली बिल भर सकते हैं। तो ये आप किस तरीके से कर सकते हैं इसका जो है मैं कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा, और बिजली बिल भरते टाइम हमें किन प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है मैं वो भी आपको बताऊंगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सारे सुविधा आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपको यहाँ पर बिजली बिल दिखाई नहीं देता है तो आप यहाँ सर्च के बटन पर जो है बिजली बिल बिजली करके सर्च करेंगे। नीचे आप देख सकते हैं बिल पेमेंट का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। हम इस पर जो है क्लिक करेंगे, देन थोड़ा सा वेट कर लेंगे। हमारे सामने कुछ नेक्स्ट पेज इस तरीके का आता है। इसके बाद अगर आपके में ये नहीं आता तो आप यहाँ से जो है आप एक बार इसे रिफ्रेश कर लीजिए तो ये आपके में शो करने लगेगा। अगर उसके बाद भी आपके में ये नहीं आता तो आप एक बार जो है अपने डिजिटल सेवा पोर्टल को जो है लॉग आउट करके दोबारा से लॉग इन कर लीजिए। वो कंप्लीट जो है हमारे डिजिटल सेवा पोर्टल में आपको फिर देखने को मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर जो है थोड़ा सा इसे लोडिंग ले रहा है, हम इसका जो है वेट कर लेते हैं। देन इतना करने के बाद हमारे सामने देख सकते हैं फिर से जो है ये ओपन हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर bbps service भी यहाँ पर जो है आ चुकी है, बिजली बिल की जो सर्विस है यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। हम यहाँ पर जो है सर्च कर लेंगे, सर्च कर लेंगे और उसके बाद बिल पेमेंट पर क्लिक करेंगे। देन थोड़ा सा वेट कर लेंगे। हमारे सामने इस तरीके का नेक्स्ट पेज खुल के आ जाता है। इसके बाद हम बिल पेमेंट के ऑप्शन में क्लिक करते हैं। देन हमारे सामने कुछ इस तरीके का नेक्स्ट पेज आता है। उसके बाद हम यहाँ से जो है क्लिक करेंगे यहाँ पर, और उसके बाद यहाँ से जो है अपने मध्य प्रदेश को जो है दर्ज कर लेंगे। मतलब आप जिस भी स्टेट से हैं उसे आप यहाँ पर फिल कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर मध्य प्रदेश जो है हम दर्ज कर लेते हैं। मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश दर्ज करने के बाद आपके सामने देख सकते हैं इस तरीके के ऑप्शन आएंगे। अगर आपको यहाँ पर जो है हम यहाँ पर जबलपुर क्षेत्र का भरेंगे। अगर आपके एरिया का यहाँ पे जो है आपके एरिया का अगर नाम नहीं आता है तो आप जो है इसे एक बार रिफ्रेश कर लीजिए या इसे लॉग आउट करके दोबारा से लॉग इन कर लीजिए, आपके में ये ऑप्शन भी आने लगेंगे। तो यहाँ पर हम मध्य प्रदेश सर्च किए, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शन आने लगे हैं। और इसके बाद हम जो है अपने जबलपुर क्षेत्र का बिजली बिल भर के दिखाने वाले हैं। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं एमपी इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट, यहाँ पर देख सकते हैं मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर। अगर आपका जो है ये नहीं आ पा रहा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके उसे एक बार रिफ्रेश कर लीजिए या फिर लॉग आउट कर लीजिए। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं हमारा आ गया है। तो हम यहाँ पर एमपी इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट पर जो है हम क्लिक करेंगे। देन इतना करने के बाद हमारे सामने जो है इस तरीके का नेक्स्ट पेज खुल के आता है। अब हम यहाँ पर जो है अपने बिजली बिल का या अपने कस्टमर के बिजली बिल का यहाँ पर हम आईवीआरएस नंबर को दर्ज कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर आईवीआरएस नंबर को जो है दर्ज कर लेता हूँ। इतना करने के बाद हम यहाँ पर फेच बिल लिखा हुआ है, हम इस पर जो है क्लिक करेंगे। देन थोड़ा सा वेट करेंगे, हमारे सामने जो है इस तरीके का नेक्स्ट पेज खुल के आ जाता है। यहाँ पर देखेंगे हमें जो है अपना आईवीआरएस नंबर दिखाई देता है, जो अगर कस्टमर का है तो यहाँ पर कस्टमर का ही आईवीआरएस नंबर देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद ये आप जो है किस डेट को भर रहे हैं डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो है कस्टमर का आप नाम भी देख सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब इसकी लास्ट डेट देख सकते हैं कि आप बिजली बिल को जो है कब तक भर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इशू डेट देख सकते हैं। और नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। उसके बाद बिल अमाउंट, यहाँ पर टोटल अमाउंट जो है 95 रुपीज है। और ध्यान रखें इस पर जब हम बिजली बिल भरेंगे तो हमें जो है चार परसेंट का कमीशन मिलता है, मतलब एक बिजली बिल पे चार रुपए हमको मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर जो है अपने CSC वॉलेट का जो है पिन दर्ज करेंगे, उसके बाद पे करेंगे तो हमारे जो है वॉलेट से 91 रुपीज जो है कट जाते हैं और जो है हमारा चार रुपए जो है हमारे वॉलेट में ही रहता है, मतलब हमें पहले से ही जो है चार परसेंट का कमीशन मिल जाता है। और इसके बाद हमारे सामने एक स्लिप आ जाती है जो कि इसकी रसीद होती है, हम उसको प्रिंट करके अपने कस्टमर को दे सकते हैं। तो दोस्तों आप इसी तरीके से जो है CSC डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से बिजली बिल भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए। दोस्तों मैं इस वीडियो में जो है CSC से जुड़ी हर इंफॉर्मेशन को शेयर करता रहूंगा, new update और न्यू जानकारी मैं सब कुछ देता रहूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।